नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Pradeep Kumar, welcome back to Mister Cars. दोस्तों आज हमारे पास में टाटा मोटर्स कमर्शियल व्हीकल की तरफ से एक न्यू लॉन्च प्रोडक्ट जो का ये आप देख सकते हैं हमारे पास में इंट्रा पिकअप है और ये v50 variant है। आज का वीडियो फुल डिटेल रिव्यू होने वाला है, तो मैं एक एक चीज़ आपको फुल डिटेल में बताऊंगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, because मैं एक एक डिटेल आपको पूरा इस वीडियो में देने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये गाड़ी एलसीवी सेगमेंट में एक बहुत बड़ा बदलाव लेके आई है और इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपके बिजनेस को एक बहुत बड़े मुकाम तक लेके जा सकती हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, स्टार्ट करते हैं इस फ्रंट लुक से। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो फ्रंट लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, मतलब एक अच्छा खासा शानदार लुक इस गाड़ी का दिया गया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाटा इंट्रा पिकअप की बैजिंग आपको देखने के लिए मिल जाती है, v50 की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, टाटा का लोगो यहाँ पे मिल जाता है, फ्रंट में यहाँ पे आपको ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है। और इसकी जो सबसे अच्छी खासियत आप देख सकते हैं वो है इसकी बड़ी सी विंड स्क्रीन, यानी कि जब आप गाड़ी के अंदर बैठेंगे, जब आप गाड़ी को ड्राइव करेंगे तो फिर आपको अंदर से जो लुक है, जो रोड का लुक है, और आपको गाड़ी को चलाने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। प्लस में क्या है कि ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको बड़ी सी मिल जाती है हैलोजन के हेडलैम्प्स, जो कि आपको रात में गाड़ी को चलाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है और आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे जैसे देख सकते हैं हैलोजन में ही आपको इंडिकेटर दिया जाता है, नीचे साइड आपको यहाँ पे ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है, रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं ये रात में आपको ड्राइव करने के लिए। तो भाई फ्रंट लुक इस, इसका देखा जाए तो बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही ज़्यादा शानदार आपको देखने के लिए मिल जाता है। इस गाड़ी में बेसिकली तीन मॉडल आते हैं, v50, V10 आता है, V30 आता है एंड ये है आपका v50। ये सबसे टॉप मोस्ट का वेरिएंट है और इसमें AC और नॉन AC आता है। अभी हमारे पास में नॉन AC variant है, अगर आप चाहें तो इसमें AC भी ले सकते हैं, वो आपका ऑप्शनल में आ जाता है। तो ये बात हो गई फ्रंट के बारे में। अब जल्दी से देख लेते हैं इसके साइड प्रोफाइल के बारे में। तो हम ये आ जाते हैं दोस्तों साइड प्रोफाइल। साइड प्रोफाइल में अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले गाड़ी में चढ़ने के लिए आपको यहाँ पे अगर एंटर करना है तो आपको एक फुट स्टेप दिया जाता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं एक इंडिकेटर आपको यहाँ पे दिया जाता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। प्लस में आपको ये हमारे पास में की है जिसमें कि नॉर्मल से की आपको मिलती है, दो की आपको यहाँ पे दिया जाता है।
और इसे आप मैनुअली यहाँ से लॉक अनलॉक अपने हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हैंडल मिल जाता है और ये है आपका ओ आर एम, जिसे आप मैनुअली एडजस्ट आराम से कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही बड़े आपको यहाँ पे टायर मिल जाते हैं। मैं आपको टायर साइज़ बता दूँ, आर फिफ्टीन का आपको टायर साइज़ मिलता है, दो सौ पंद्रह oblique seventy five R fifteen का यहाँ पे आपको टायर साइज़ देखने के लिए मिल जाता है। बहुत ही बड़ा है गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने के लिए मिलता है, तो ये सबसे अच्छी बात है। और इसके बाद में आप देख-, देखेंगे कि हमारे पास में बहुत बड़ी एक यहाँ पे ट्रॉली, जो कि आपको, अ, मतलब आपको कुछ भी अगर सामान लेके जाना है तो काफ़ी बड़ी आपको ट्रॉली मिल जाती है। और सबसे ख़ास बात आपको बता दें, ये 1.5 टन आरटीओ पास है, यानी कि बहुत सारे ग्राहकों को प्रॉब्लम होती थी कि यार आरटीओ पास गाड़ी नहीं मिल रही है, यानी कि 1.5 टन आरटीओ पास अगर रहती है तो उसे थोड़ा बहुत अगर ज़्यादा भी आप कर लेते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और इतनी बड़ी ट्रॉली आपको मिले, यानी कि आप 1500 केजी आरटीओ पास आपको ये इतनी बड़ी जो ट्रॉली है वो आपको पीछे मिल जाती है। तो भाई बहुत ही अमेजिंग है। दोस्तों अगर बात की जाए गाड़ी की ओवरऑल लेंथ के बारे में तो मैं आपको बता दूं सैंतालीस सौ चौंतीस एम एम की ओवरऑल गाड़ी की लेंथ है, छब्बीस छब्बीस सौ एम एम का इसका व्हील बेस मिल जाता है। और साथ में आपको बता दें अगर बात की जाए ट्रॉली की स्पेशली, तो ट्रॉली आपको मिलती है 9.8 फीट की इसकी लंबाई है और इसकी जो चौड़ाई है वो 5.3 फीट की इसकी चौड़ाई आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो भाई बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही ज़्यादा शानदार आपको यहाँ पे बड़ी सी बिग ट्रॉली देखने के लिए मिलती है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई साइड प्रोफाइल के बारे में जो मैंने आपको बताया हुआ है। अब इसका देख लेते हैं कुछ रियर प्रोफाइल जो कि आपको आपके लिए एक्चुअली बहुत ड्राइविंग पर्पज से बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या स्पेशली है तब। दोस्तों अगर बात करें इसकी रियर प्रोफाइल के बारे में तो यहाँ पे आप देखेंगे कि पीछे साइड आपको यहाँ पे तीन पार्किंग सेंसर भी दिए जाते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और नीचे साइड आपको यहाँ पे मिलती है इसका स्पेयर व्हील, तो ये काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और ये आपको सेम साइज़ में मिलती है जितनी आपको मेन आपको टायर है, सेम आपको यहाँ पे इसका स्पेयर व्हील देखने के लिए मिलेगा। तो नीचे देख सकते हैं, नीचे आपको रिफ्लेक्टर दिए जाते हैं और यहाँ से आप ट्रॉली अपनी ओपन कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़, सबसे हेल्पफुल चीज़ वो ये है कि इस इसमें आपको मिलती है एक मैसिव यानी कि एक बहुत ही बड़ी ट्रॉली जो कि आपको 1.5 टन आरटीओ पास है, जो कि आप आराम से बहुत ही अच्छा खासा यूज़ कर सकते हैं। और ये गाड़ी आ जाती है डीजल में, 35 लीटर की कैपेसिटी के साथ में आती है, तो आप इसमें आराम से अच्छा खासा माइलेज निकाल सकते हैं। वेल कंपनी क्लेम करती है कि इसमें आप 18 से 20 का माइलेज आप आराम से निकाल सकते हैं, बाकी आपके ड्राइविंग स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों अगर बात करें इसके सस्पेंशन के बारे में तो आपको बता दें फ्रंट में इसमें पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग मिलती है, दो स्प्रिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, यानी कि इसमें कमानी दी गई है, बेसिकली दो आपको लीव्स आपको इसमें देखने के लिए मिलती है फ्रंट में। दोस्तों अगर बात करें इसके रियर के बारे में तो यहाँ पे आपको बता दें रियर में सस्पेंशन आपको दिए जाते हैं multi leaf semi elliptical two stage leaf spring मिलती है और वो भी 10 आपको मिलती है, यानी कि 10 आपको पट्टी वाली कमानी आपको यहाँ पे दी जाती है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा भार उठाने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है। दोस्तों बात की जाए इस गाड़ी की मैक्स ग्रेडेबिलिटी की तो आपको बता दें वो 35% जो कि अदर गाड़ियों से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाती है। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इस गाड़ी का जो टर्निंग रेडियस है वो 6 मीटर का आपको मिल जाता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं इस गाड़ी में जो कि मतलब इस सेगमेंट में नहीं आती हैं, तो ये गाड़ी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है।
दोस्तों बात करते हैं इसके मेन पार्ट यानी कि इसके इंजन के बारे में। तो इंजन के बारे में आपको बता दूं कि इसके इंजन में सबसे ज़्यादा खासियत ये है कि आपका डीजल में 1.5 लीटर इंजन के साथ में आ जाता है, यानी कि चौदह सौ छियानवे सीसी के इंजन के साथ में आ जाता है। ये आपको 79 हॉर्स पावर जनरेट कर देगा, प्लस में 220 न्यूटन मीटर की पावर आपको देता है। तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और जो गाड़ी का टोटल जो वेट है ना वो उनतीस सौ चालीस के जी है इसका गाड़ी का ग्रॉस वेट, और जिसका पे लोड है वो पंद्रह सौ के जी का है। तो भाई सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको एक अच्छा खासा पावरफुल इंजन मिल जाता है, जिसमें अगर क्षमता बेहतर मिल रही है तो कहीं ना कहीं हम लोग कह सकते हैं कि अगर गाड़ी में क्षमता अच्छी होती है तो फिर आप इसे बहुत ही अच्छा खासा वजन आप इसमें आराम से लेके जा सकते हैं। तो ये बात होती है इसके पावर के बारे में। अब देख लेते हैं गाड़ी के अंदर कैसा इसका कंफर्ट है और क्या-क्या सारी चीज़ें मिलती हैं गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों चलते हैं गाड़ी के अंदर और देखते हैं गाड़ी में कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो जैसे ही हम लोग गाड़ी में एंटर करेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे कि एक अच्छी चीज़ मिलती है, वो आपका फुट स्टेप, वो आपको यहाँ पे दिया जाता है, और एक आपको मिलता है ग्रैब हैंडल। तो ये गाड़ी में बैठने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि आपकी जो सीट है वो एडजस्टेबल है, यानी कि आप अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं आगे पीछे टोटल। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सबसे पीछे कुछ इस तरीके से आ जाती है और अपने अपने सेटिंग के अकॉर्डिंगली इसे एडजस्ट कर सकते हैं, आगे पीछे भी कर सकते हैं, और साथ में क्या है यहाँ पे आप इसे रिक्लाइन में भी कर सकते हैं। तो भाई कंफर्ट के मामले में बहुत ही अच्छी है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो सीट्स है वो कंफर्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार मानी जाती हैं। दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसके डोर से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एक हैंडल दिया जाता है बेसिकली, और यहाँ पे आपको डोर को ओपन करने के लिए यहाँ पे कुछ स्पेस आपको मिल जाता है। साथ ही साथ आप देखेंगे आप आराम से अपना बोतल यहाँ पे रख सकते हैं। एक आपको मतलब अच्छा खासा बात यह है कि आप आराम से पानी की बोतल रख सकते हैं, अलग से आपको कहीं रखने की ज़रूरत नहीं है। साथ में क्या है, अगर आपको जो विंडो है वो आप हाथ से ही आपको करना पड़ेगा, पावर विंडो तो खैर इसमें नहीं दिया जाता है, टाटा के यहाँ पे बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे आपको मिलता है एक ग्रैब हैंडल। यहाँ पे आप देख सकते हैं सनवाइज़र भी दिया जाता है जो कि आपको धूप से आराम से बचाता है, वो भी एडजस्टेबल है, साइड में आप आराम से इसे कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करें अगर कंफर्ट के बारे में तो जो सिटिंग जो कंफर्ट है बहुत ही बेहतर है, बहुत ही ज़्यादा शानदार आपको मिल जाता है। दो लोग बहुत ही आराम से बैठ सकते हैं, और हालांकि अगर बीच में कोई बैठना चाहे तो थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं, हालांकि तीन लोगों के लिए नहीं है, दो लोग तो बहुत ही आराम से इसमें बैठ सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बात की जाए अगर स्टीयरिंग की तो ये आपको हाइड्रोलिक पावर बेस्ड स्टीयरिंग मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा शानदार है। अच्छा खासा आपको हॉर्न आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। सो जैसे आप गाड़ी को ऑन करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका हॉर्न है वो आपको मिल जाता है। और यहाँ पे एक आपको देखेंगे जो सीट की हाइट है काफ़ी ज़्यादा बेहतर दी गई है। जो व्यू है, जो बड़ी सी विंड स्क्रीन है, उसका फ़ायदा आपको मिलता है, आपको अच्छा खासा व्यू आराम से देखने के लिए मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे डिजिटल सेमी डिजिटल आपको यहाँ पे इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें कि आप अपना फ्यूल प्लस में काफ़ी सारी जानकारियाँ हैं, जैसे कि कितना का माइलेज ऑफर कर रही है। अभी आप देख सकते हैं इक्कीस किलोमीटर गाड़ी चल चुकी हुई है। और यहाँ पे आपको मिलता है ओडोमीटर, स्पीडोमीटर आपका डिजिटल वे में दिया गया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा शानदार है, यानी कि डिजिटली सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं। और फाइव गियर मैनुअल स्पीड के साथ में ये गाड़ी आ जाती है। एक आपको यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट भी दिया जाता है। यहाँ पे आप चाहें तो आफ्टर मार्केट अपना ऑडियो सिस्टम कनेक्ट करवा सकते हैं। और यहाँ पे आपको दोस्तों सबसे बड़ी बात तो ड्राइवर क्या है कि कहीं पे भी अगर जाते हैं ड्राइवर भाई लोग, तो उन्हें क्या रहता है कैश या कुछ डॉक्यूमेंट्स रखने की प्रॉब्लम होती है, तो यहाँ पे आपको एक लॉकर भी दिया जाता है, यानी कि आप इसे की से लॉक अनलॉक कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको अपना जो सामान है, कीमती सामान है, रुपए हैं या डॉक्यूमेंट्स है, वो आप अपना आराम से यहाँ पे रख सकते हैं। अच्छा खासा ग्लव बॉक्स आपको यहाँ पे देखने के लिए दिया जाता है, तो आप इसे आराम से लॉक भी कर सकते हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है सेफ्टी पर्पज़ से हमारे ड्राइवर भाइयों लोगों के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मेरे को इसका इंटीरियर कैबिन है वो काफ़ी ज़्यादा मेरे को बेहतर लगा। नॉर्मल गाड़ियों से आपको इसमें काफ़ी सारी चीज़ें बेहतर देखने के लिए मिल जाती हैं। एक आपको रियर व्यू यानी कि पीछे देखने के लिए आपको मिरर देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको लाइट मिलती है, यानी कि कैबिन लैंप आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों बता दें, मेन आपको एक इको पॉइंट दिया जाता है, यानी कि जैसे ही आप इसको गाड़ी को ऑन करेंगे तो ये आपको माइलेज इंप्रूव करने के लिए रहता है। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं दैट मीन्स कि अगर आप गाड़ी खाली चला रहे हैं तो अगर आप इको को ऑन करेंगे तो आपका जो माइलेज है वो आपको पहले से काफ़ी बेहतर मिलेगा। तो ये अच्छी बात है, इसमें आपको एक इको पॉइंट मिल दिया गया है। जो आपको हेडलैम्प है वो आप आराम से यहाँ पे एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे यूज़फुल आपको देखने के लिए मिल जाती हैं इस गाड़ी में। तब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा इंटीरियर आपको देखने के लिए मिल जाता है, नॉर्मल गाड़ियों से बेहतर आपको मिलेगा। साथ ही साथ आप देखेंगे कि पीछे अगर आपको देखना है कि पीछे मेरा सामान सही से रखा है कि नहीं रखा है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा बड़ी सी विंडो दी जाती है, यानी कि एक ग्लास में है, पूरी तरीके से कवर है। और यहाँ पे दोस्तों दो लोग तो बहुत ही आराम से बैठ सकते हैं, हालांकि बीच में अगर कोई छोटा सा बच्चा है तो वो भी आराम से बैठ सकता है। तो ये सबसे अच्छी बात लगी, कंफर्ट बहुत ही बेहतर है। और आपको जो विजिबिलिटी है यानी कि रोड, जो रोड में देखने के लिए तो बड़ी सी एक विंड स्क्रीन आपको मिलती है, तो आपको विजिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा शानदार हो जाती है। दोस्तों अगर बात की जाए इस गाड़ी की सेफ्टी के बारे में तो आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आपको एंटी रोल बार मिलता है, जो कि आपको टेढ़े मेढ़े रास्तों में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल करता है। और कहीं पे अगर कोई शार्प मोड़ भी आ जाता है तो वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। फ्रंट में आप बात की जाए तो फ्रंट में इस गाड़ी में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है, हाइड्रोलिक डिस्क, प्लस में आपको रियर में हाइड्रोलिक ड्रम ब्रेक देखने के लिए मिल जाती है। तो सेफ्टी पर्पज से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। इसमें आपको रियर में पार्किंग सेंसर भी दिए जाते हैं, पार्किंग बजर उन्हें कह सकते हैं, जो कि आपको जब गाड़ी रिवर्स करती है तो बीप बीप करेगा, तो उससे ज़्यादा उससे काफ़ी आपको हेल्प हो जाती है गाड़ी को चलाने में। सो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। सबसे अच्छी बात लगी मुझे इस गाड़ी की वो ये चीज़ कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही बड़ी ट्रॉली आपको मिल जाती है, पंद्रह सौ के जी आपको आर टी ओ पास है, भाई बहुत ही बड़ी चीज़ है। और किसी भी गाड़ी को लेने से पहले, इवन अगर आप कमर्शियल व्हीकल अगर आप ले रहे हैं कोई भी कमर्शियल व्हीकल, तो सबसे पहली चीज़ आपको ये देखनी चाहिए कि उस गाड़ी की क्षमता कितनी है और वो आपको गाड़ी तभी आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। तो जिस गाड़ी में अच्छी खासी पावर मिलेगी, आपको इसे बता दें 1.5 लीटर इंजन का आपको इंजन मिल जाता है जो कि आपको 79 हॉर्स पावर जनरेट करके देता है और उसके साथ में ही आप इसमें 1500 जो केजी का आरटीओ पास है आप आराम से इसमें अच्छा खासा वजन लेके जा सकते हैं, सो दैट आप इसे लॉन्ग ड्राइव भी कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा आराम से बना सकते हैं। सो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को अच्छा लगा होगा। सो ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। Thank you so much.